जो स्टेबिलाइजेशन के बारे में इसमें होता है कि आपका जो इमें सेंसर हो खुद बखुद मुह होता है और खुद बखुद मुह होके स्टेबिलाइजेशन का काम कर देता है इसमें जो आपको लेंज चाहिए वो भी लेंज आपको अगर आपकी नोन स्टेबिलाइजे पर आपका काम है तो यह जो काम है सेंसर इसलिए करता है ताकि वह मेंटन कर सके, जो प्रोजेक्शन तुसे मेंटन करने की लिए इमेंज की इमेंज सेंसर की मेंज मेंज करने रही है यानि इमेज सेंसर के पास उसे मेंटेंड करने के लिए इमेज सेंसर मूँ होता है और वो इमेज मेंटेंड करके आपके स्मार्टफोन की स्क्रीन पर दिखा देता है इसलिए इमेज सेंसर मूँ होता है और यह स्टेबिलाइज़ेशन का काम कर देता है अब यह मूँ कैसे हो करकि actuator को बच देता है actuator वो सारी information लेता है यानि actuator, जिसमें आपका sensor रखा गया है, assemblue की गई है उसमें सारी information आठ दे उस actuator के पास और वो actuator को करता है आपके image sensor को यह image sensor को move करने के बाद image sensor अपनी जो focal length उपने उस image को capture कके उसके बाद वो आपकी स्मार्टफोन की स्क्रीन पर दिखा देता है इतना सिंपल सा वर्ट प्रिंसिप लेसका और यह जो टेक्नलजी यह कोई नहीं नहीं लेकिन आइफुन टोल में आने वाली है यह पुरान यह कैमेराज में बहुत यूज की गई है यह सोननी वालों ने यूज की गई है जैसे शेता है तुछ लिए तक टेर्ले द्यम्ना वे आयेंगी तब बात करेंगा नहीं में उन्चाना थे तक है